चलिए हम इस video में क्लास नाइन्थ का आ, मैथ एक्सरसाइज 1.4 के सभी क्वेश्चन के solution देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है ये, देखिए, visualise 3.765 on a number line. Number line पे आपको 3.765 मीटर की आ, को आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ होता है। सबसे पहले आप number line बनाइए। जब आप एक number line बनाएंगे स्केल से तो क्या होता है number line में, number line में इधर जीरो हो गया, फिर वन, फिर यहाँ पे टू, फिर यहाँ पे थ्री। ये आप स्केल से बनाएंगे तो इक्वल डिस्टेंस पे बनेगा फोर, ऐसे डॉट डॉट गया फाइव, ये ऐसे ये इन्फानाइट तक जाएगा। फिर आप इस साइड आएंगे तो माइनस वन, फिर आपका आ गया माइनस टू, फिर आपका आ गया माइनस थ्री, फिर आपका आ गया यहाँ पे माइनस फोर, और ऐसे ऐसे ये जाके इधर जाएगा माइनस इन्फानाइट की तरफ। आपको लाना है 3.76, मतलब 3 से बड़ा होगा और 4 के बीच में होगा। जो आपकी वैल्यू आएगी वो जो है इसके बीच में आएगी, 3 और 4 के बीच में आएगी। अब चलिए नेक्स्ट number line बनाइए। हम एक और number line बनाते हैं। इस number line में आपको 3 से चालू करना है। किससे चालू करना है? 3 से, और कहाँ पे अंत करना है, और ये एंड होगा 3। ये number line जो है ये 3 से चालू होगी और ये एंड होगी आपकी 4 पे। 3 से चालू होगी और ये 4 पे एंड होगी, और बीच में ये 9 पार्ट में डिवाइड होगा। पहले डिवाइड कर दीजिए, 1 2, फिर 3, फिर 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8 और ये 9। आप स्केल से इक्वली पार्ट में डिवाइड कीजिएगा। फिर देखिए कैसे लिखेंगे आप इसको। आप लिखेंगे तो ये आपका होगा 3.1, ये आपका होगा 3.2, ये पॉइंट आपकी होगी 3.3 और ये आपकी पॉइंट होगी 3.4। वैसे ही यहाँ पे 3.5, ये होगा 3.6, ये होगा आपका 3.7, ये होगा आपका 3.8 और ये पॉइंट आपकी 3.9। 3.9 के बाद आपका 4.0 आता है। देखिए हमको क्वेश्चन में क्या करना है, 3.76 मतलब 7 से बड़ा और 8, 7 और 8 जो ये मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ 3.7 और 3.8, इसके बीच में ये वैल्यू आएगी। चलिए हम एक और number line ड्रा करते हैं। number line आप स्केल से करेंगे, मैं यहाँ पे तो ऐसे कर दे रहा हूँ, आप स्केल से सीधी लाइन खींचेंगे। अब देखिए, अब ये जो number line होनी चाहिए, जो ये number line है, ये आपकी स्टार्ट होगी 3.7 से और, और ये एंड होगी कहाँ पे, देखिए 3.7 और 3.8 के बीच में आ रहा ना, ये एंड होगी 3.8 पर। अब इसमें भी बीच में 9 पार्ट बना दीजिए, 9 डिवीजन, 1 2 3, ये आपका 4 5 6 7 8 9। आप स्केल से इक्वली डिस्टेंस पे इसको करेंगे, इसकी वैल्यू क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी 3.7 से इंक्रीज कीजिए 3.71, ये जो होगा 3.72, ये जो होगा 3.73, ये जो होगा three point, आ, 3.74, ये जो होगा थ्री पो-, आ, 3.75, ये जो होगा 3.76, ये वाली पॉइंट 3.77, ये वाली पॉइंट 3.78 और ये वाली पॉइंट 3.79। और 79 के बाद क्या आता है 80, 80 मतलब 3.8। हमको क्या फाइंड करना है 3.765, मतलब 765। ये जो आपकी आंसर आएगा 3.76 से 3.77 के बीच में आएगा। अभी एक और लास्ट आपको ये ड्रॉ करना पड़ेगा, लास्ट number line, क्योंकि डेसिमल के बाद 3 डिजिट हमें फाइंड करना है। 3.765 ये लास्ट number line आप ड्रॉ कीजिए। आप स्केल से सीधा ड्रॉ करेंगे number line को। देखिए हमें किसका वैल्यू फाइंड करना है, किस किस नंबर का, आ, तो यहाँ पे देखिए हमें यहाँ पे आप, आप, आप इनिशियल पॉइंट क्या हो जाएगी, इनिशियल आपकी पॉइंट हो जाएगी 3.76 और फाइनल पॉइंट क्या हो जाएगी, फाइनल पॉइंट होगी 3.77। अब इसको आप 9 पार्ट में डिवाइड कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 9 पार्ट। अब इसको आप बांटिए आगे, देखिए डेसिमल के बाद 3 पॉइंट दिखाना ना, तो 3 पॉइंट ये आपका हो जाएगा 3.761, ये आपका हो जाएगा 3.762, ऐसे ही हो जाएगा 3.763, ये आपका होगा 3.764, ये होगा आपका 3.765, ये आपका होगा 3.766, आपका नेक्स्ट ऐसा ही 3.767, सेवन, 3.768 और 3.769 और आगे क्या हो जाएगा 3.770, यही ऊपर है ना। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, किसके बारे में निकालना है, हमें निकालना है 3.765 के बारे में। तो कहाँ है 3.765, यही जो है हमें number line पे रिप्रेजेंट करना था। तो ऐसे आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे। पहले आप एक सिंपल बनाएंगे, सिंपल में आप 3 और फो-, 4 के बीच बना तो ये करेंगे। ये बेसिकली आपका 4 स्टेप में ये number line में बनेगा। चलिए चलते हैं हम इसको अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए ये आपका क्वेश्चन है Visualise 4.26 पे बार आने number line, और आपको कम से कम डेसिमल में 4 पॉइंट तक इसमें दिखाना है। तो देखिए चलिए हम इसको देखते हैं कैसे इसको हम स्टार्ट करते हैं। आ, पहले हम एक सिंपल, आ, सिंपल जो है number line बनाएंगे। Number line देखिए, आ, इस, इसमें 4 पॉइंट तक दिखाना है ना, ये थोड़ा इसमें कई सारी बनेगी। एक number line बना दिया ऐसे सीधे, आप स्केल से एक सीधा number line बनाएंगे। Number line बनाने के बाद देखिए मैं इसको पहले बता देता हूँ, 4.26 बार है ना, मतलब हमको क्या दिखाना है 4.26, और बार का मतलब क्या 2626 ऐसे रिपीट होगा। हमें 4 पॉइंट तक इसमें दिखाना है। आप यहाँ स्टार्ट कीजिए, यहाँ पे आप लिखिए 4 को और यहाँ पे आप लिखिए 5 को, और ये कितने पार्ट में डिवाइड होगा, ये 9 पार्ट में डिवाइड होगा। कट कीजिए 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 9। अब लिखना चालू कीजिए, यहाँ पे आपका हो जाएगा 4.1, यहाँ पे 4.2, ये आपका होगा 4.3, ये आपका होगा 4.4, 4.5, यहाँ पे आपका होगा 4.6, यहाँ पे होगा 4.7, यहाँ पे होगा 4.8, यहाँ पे होगा 4.9 और ये क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा। फिर आपको 4 डिजिट तक दिखाना है, क्वेश्चन में दिया ना अप टू 4 decimal place. अब देखिए ये जो हमको फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है 4.2626, 4.2626 हमको रिप्रेजेंट करना है number line पे। तो 2626 किसके बीच में आएगा, 4.2 और 4.3 के बीच में आएगा। चलिए अब नेक्स्ट number line ड्रा कीजिए। नेक्स्ट number line आप जब ड्रा करेंगे यहाँ पे ये ड्रा कीजिए ऐसे नेक्स्ट number line यहाँ आप ड्रा कीजिए, फिर आपका ये आप ऐसे मार्क कर दीजिए। फिर फर्स्ट और लास्ट पॉइंट देखिए, यहाँ पे ये फर्स्ट पॉइंट और यहाँ पे ये लास्ट पॉइंट इंडिकेट कीजिए। यहाँ पे आप देखिए किसके किसके बीच में लेना है, हमें लेना है 4.2 और लेना है 4.3 के बीच में, क्योंकि 4.263 इसी के बीच में आएगा। 9 डॉट कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 9। आप कैसे लिखेंगे इसको, अब 4.2 के बाद क्या आएगा, 4.21 आएगा, फिर 4.22 आएगा, फिर 4.23 आएगा, फिर 4.24 आएगा, फिर 4.25 आएगा, फिर फोर पॉइंट टू सिक्स आएगा, फिर फोर पॉइंट टू सेवन आएगा, फिर ये फोर पॉइंट टू एट आएगा, फिर फोर पॉइंट टू नाइन आएगा और फोर पॉइंट ये थ्री जीरो मतलब फोर पॉइंट थ्री ऐसा है ही। देखिए इसमें हमको क्या फाइंड करना है, four point two six, two six किसके बीच में आएगा आपका, फोर पॉइंट टू सिक्स आएगा, फोर पॉइंट जो ये टू सिक्स टू सिक्स है ना, तो मतलब टू सिक्स से एबव जा रहा है, जो आपकी जो ये वैल्यू आएगी फोर पॉइंट टू सिक्स और फोर पॉइंट टू सेवन के बीच में इसकी वैल्यू आ गई आएगी। इसका मतलब आप एक और number line ड्रा करेंगे, इसमें फोर डेसिमल प्लेस तक आपको दिखाना है। ऐसे आप एक number line ड्रा कीजिए। Number line ड्रा करने के बाद फिर देखिए आप इस इनिशियल और फाइनल क्या दिखाएंगे, शुरुआत और लास्ट वाला। तो इनिशियल पॉइंट आप दिखाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे क्या किए हम लोग four point two six, four point two seven ना, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर पॉइंट टू सिक्स इनिशियल और लास्ट वाली आपकी पॉइंट हो जाएगी फोर पॉइंट टू सेवन। आप इसको नाइन पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, one two three four five six seven eight, ये नाइन। अब इसको लिखना चालू कीजिए, फोर पॉइंट टू सिक्स वन होगा, फोर पॉइंट टू सिक्स टू होगा। देखिए स्पेस कम हो रहा है, ऊपर नीचे मैं लिख रहा हूँ, फिर मैं यहाँ पे लिख देना हूँ इसको ऊपर एक ऊपर एक नीचे लिख दे रहा हूँ। यहाँ पे हो जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री, यहाँ पे हो जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स फोर, ये हो जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स फाइव, ये होगा फोर पॉइंट टू सिक्स सिक्स, ऊपर होगा ये फोर पॉइंट टू सिक्स सेवन, ये आपका होगा फोर पॉइंट टू सिक्स एट, ऊपर हो जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स नाइन। हमें क्या लिखना है, फोर पॉइंट टू सिक्स टू लेना है, मतलब जो आपकी वैल्यू होगी ये फोर पॉइंट टू सिक्स टू और फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री इसके बीच में आएगी। चलिए अब लास्ट number line हम रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है फोर डेसिमल पॉइंट तक आपको दिखाना है, थ्री डेसिमल पॉइंट तक तो हम दिखा दिए, लास्ट देखिए आपका फोर डेसिमल पॉइंट तक, ये इनिशियल पॉइंट हो गया और यहाँ पे आप कर दीजिए एक फाइनल पॉइंट। इनिशियल पॉइंट में आपका हो जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स टू और लास्ट वाली आपकी पॉइंट होगी फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री। अब इसमें नाइन पार्ट डिवाइड कीजिए, one two थ्री फोर फाइव, फिर यहाँ पे सिक्स सेवन एट और ये नाइन पार्ट। अब इसमें देखिए हमें क्या लाना, अब, अब इस पर मार्किंग कीजिए, ये हो जाएगा four point two six two और ये आपका वन हो जाएगा। फिर ऐसे ही नेक्स्ट देखिए स्पेस ज़्यादा लग रहा है इसलिए मैं ऊपर नीचे लिखूंगा, आप नोटबुक में सीधे लाइन में लिखिएगा। तो four point two six two two हो जाएगा। फिर four point two six two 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 three two four ऐसे इंक्रीज होता जाएगा। लिखिए यहाँ पे ये क्या होगा, four point two six two three होगा। ऊपर जो है four point two six two four होगा। फिर four point two six two five होगा। फिर आपका ये four point two six two six होगा। ये फोर पॉइंट टू सिक्स ये टू सेवन होगा, टू सेवन। फिर four point two six two eight होगा और ये four point two six two nine होगा। यहाँ पे फिर ये, ये ऐसे होगा और ये four point two six two nine के बाद थ्री जीरो, ये सेम वैल्यू आ रही है ना, ऐसे ये सेम आ रही है। देखो हमें, हमें क्या रिप्रेजेंट करना था, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि फोर डेसिमल पॉइंट, मतलब हमें रिप्रेजेंट करना है यहाँ पे देखिए हमें रिप्रेजेंट करना है क्वेश्चन में four point two six two six, four point two six two six की वैल्यू हमें रिप्रेजेंट करनी है। टू सिक्स टू सिक्स कहाँ है, ये है four point two six two six, हमें number line पे रिप्रेजेंट करनी थी। यही आप ऐसे इसको सर्कल कर देंगे, मार्क कर देंगे, यही आप number line पे आ, फोर के बाद फोर डिजिटल प्लेस को आप रिप्रेजेंट किए हैं, यही आपका आंसर हो जाएगा। ऐसे ही है ये वाला, ये था इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन। चलिए।